निर्जला एकादशी का व्रत 17 या 18 कौन सी तारीख को रखना उचित है, पारण कब करना है, पूजा कैसे करनी है, व्रत नहीं कर पा रहे हैं तो क्या करें, क्या दान करें ज़रूर से ज़रूर, और कौन से ऐसे महा उपाय करें जिससे आपको इस पूरे व्रत और पूजा का लाभ मिल सके। सारे प्रश्न के उत्तर जानेंगे हम इस वीडियो में। जय श्री राम। वैदिक पंचांग के अनुसार ज्येष्ठ माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि है वो 17 जून को सुबह में चार बजकर बयालीस मिनट से आरंभ हो रही है, जो कि रहेगी 18 जून को सुबह छः बजकर तेईस मिनट पर। इसीलिए सबके मन में शंका है क्योंकि दो दिन एकादशी है तो किस दिन व्रत रखना उचित होगा। तो ऐसे में हिंदू धर्म में उदया तिथि की मान्यता है, तो उसी मान्यता के आधार पर आपको निर्जला एकादशी का व्रत 18 जून को रखना सही होगा। बाकी कुछ नियम आप दोनों दिन 17 और 18 दोनों दिन ना करें, जैसे चावल खाना, जो लोग व्रत रखने, तामसिक भोजन करना इत्यादि कुछ चीज़ें आपको दोनों दिन करनी चाहिए। और इसका पारण होगा 19 तारीख को सुबह में पाँच बजकर इक्कीस मिनट से सात बजकर अट्ठाईस मिनट तक पारण होगा। और पारण में हमेशा आप चावल का जरूर लगाएं, तो अपने खाने में चावल को पारण के समय ज़रूर शामिल करें। अब जान लेते हैं पूजा विधि क्या है, आसान से सरल से आप। तो जिस दिन आपको व्रत करना है, निर्जला एकादशी का व्रत बहुत ही कठिन होता है, इसीलिए इस एकादशी के एक व्रत से आपको बाकी की एकादशियों का व्रत का फल मिल जाता है। इसलिए कोशिश करें कि अगर आप कोई और एकादशी व्रत नहीं रहते हैं तो ये वाली ज़रूर करें। तो करने के लिए आपको क्या करना है, सुबह में घर को स्वच्छ रखना है, कुछ काम आपको पहले ही दिन कर लेने हैं। उसके बाद आपको स्नान करने के बाद गंगा जल कर स्नान करें, स्वच्छ कपड़े पहने, मंदिर को साफ करें और मन में ही ओम नमो भगवते वासुदेव का जाप करते रहें। और उसके बाद व्रत का संकल्प लें और वहाँ पर जहाँ पर आपको पूजा करनी है, इसके बाद आपको चौकी बिछा लेनी है। नहाने के बाद आप सूर्य को अर्घ जरूर दें। केले के पौधा है आपके पास में तो उसको जल जरूर अर्पित करें। उसके बाद चौकी पर पीला वस्त्र बिछाकर भगवान विष्णु को विराजमान करें आसन देकर। उसके बाद भगवान गणपति को विराजमान करें, माँ लक्ष्मी को करें और अपनी पूजा को आरंभ करें। पूजा विधिवत जो होती है, धूप दीप, फल, पीले फूल, धूप दीप, नैवेद्य इत्यादि से आप भगवान की पूजा अर्चना विधिवत जरूर करें। जितना आपको आता है, जितना आपसे हो सकता है, जो भी आपके पास सामग्री है, जितना आप जानते हैं उस हिसाब से आप मन से, श्रद्धा से, सच्चे मन से आप भगवान की पूजा अर्चना करें। उसके बाद कथा को आपको ज़रूर पढ़ना और सुनना चाहिए। आपको मेरे चैनल पर निर्जला एकादशी के व्रत की कथा मिल जाएगी, तो कथा आप ज़रूर सुनें। और आखिरी में आप आरती करें, उसके बाद क्षमा याचना करें, मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए कहें। उसके बाद आप उसके बाद आप जो प्रसाद है घर में बांट दें और अगले दिन द्वादशी तिथि में पारण करें। पूरे दिन बहुत ही अच्छे तरीके से अपने दिन को भगवान के जप कीर्तन में, पूजा पाठ में ही अपना दिन बिताएं, अच्छे कामों में बिताएं। किसी तरह का गलत काम, व्यवहार, आदत, विचार ना करें। भोग में आप भगवान केला, पंचामृत, पंजीरी, मखाने की खीर और तुलसी दल के साथ इस भोग को कोई ना कोई दे सकते हैं। तो अब जान लेते हैं कि अगर आप व्रत नहीं कर पा रहे हैं तो आपको क्या करना चाहिए। अगर आप व्रत नहीं कर पा रहे तो कोशिश करें कि उस दिन आप कम से कम आहार लें या फिर फलाहार रहकर आप व्रत की तरह ही अपने दिन को बिताएं। व्रत ना होकर भी उसी तरह से आप दिन बताएं जैसे कि एक व्रती का होता है, और जितना आप कर सकते हैं उतना आप करें। भगवान से अपने मन में जो है वो सारी चीज़ें कहें कि आपसे जितना हो सकता है उतना आप करें। लेकिन आप क्या करना है कि एकादशी में दान की बहुत ज़्यादा मान्यता होती है और ख़ासकर जो निर्जला एकादशी है इसमें दान की बहुत ज़्यादा मान्यता होती है। तो आप अपनी सामर्थ्य अनुसार श्रद्धा से जितना कुछ हो सकता है दान जरूर करें। खासकर जल से भरा हुआ कलश ज़रूर से ज़रूर दान करें। सिर्फ एक जल से भरे हुए कलश से आपके बहुत सारे पाप, बहुत सारी परेशानियां समाप्त हो जाती हैं, क्योंकि गर्मी का महीना होता है, ऐसे में जल का दान करना, शरबत पिलाना, पानी का रखने वाला घड़ा दान करना, इस ये चीज़ें बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है। अगर आप व्रत ना कर पाएँ तो ये चीज़ें ज़रूर करें। अगर आप व्रत हैं तब भी ये चीज़ें करें। इसके अलावा जो पंखा है, खाने की चीज़ें हैं, अन्न दान है, ये सारी चीज़ें आप दान ज़रूर करें जो कुछ आपसे हो सकता है। पूजा में जो घड़ा और पंखा यूज होता है वो भी दान के लिए जाता है। तो अपनी श्रद्धा अनुसार आप लोगों को जितना आपसे हो सकता है वो लोगों की सहायता करें, मदद करें। ये सबसे बड़ी कर्म ही पूजा होती है। तो पूजा पाठ व्रत के साथ साथ आप दान ज़रूर करें। तो अगर आप खाली दान भी करते हैं, अपने अच्छे कर्म और व्यवहार रखते हैं, तो आपको भी व्रत और पूजा पाठ के बराबर ही लाभ जरूर मिलेगा। बस आप किसी तरह के गलत व्यवहार विचार आप ना करें। और एक बात का ध्यान रखें कि दान हमेशा आपको सुपात्र को ही देना चाहिए, जिसको उस दान की ज़रूरत है, तो उसको दान देना ही बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। वही आपके लिए फल का लाभ आपको मिलता है जब आप किसी ज़रूरतमंद को दान करते हैं। दान आप करेंगे, उसके अलावा आपको चावल नहीं खाना है, तुलसी दल नहीं तोड़ना, ना ही जल अर्पित करना, खाली पूजा पाठ करनी है, पहले से ही तोड़कर रख लेनी है। उसके अलावा नाखून नहीं काटना इत्यादि ऐसे कुछ काम आपको एकादशी के दिन नहीं करने। इसके अलावा तुलसी माता की पूजा करनी है। और ये खास उपाय है कि आप तुलसी जी के पौधे के पास घी घी से ग्यारह दीपक जला कर रखिए और ग्यारह बार परिक्रमा करिए। ये उपाय करने से आपके वैवाहिक जीवन में सुख समृद्धि बढ़ने लगेगी। तो ये उपाय आप एकादशी के दिन, निर्जला एकादशी के दिन कर सकते हैं।
अगर आपकी कुंडली में किसी प्रकार का दोष है तो उससे छुटकारा पाने पाने के लिए आप निर्जला एकादशी के दिन पानी, शरबत, पीले फल, आम, तरबूज, शक्कर आदि किसी भी चीज़ का ज़रूरतमंद ब्राह्मण या गरीब को दान करें। ऐसा करने से बहुत ही ज़्यादा शुभ और फलदायी आपको लाभ मिलेगा, तो जो दोष है वो भी आपका नष्ट हो जाएगा। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि जल जल से भरा पात्र है, जल का जो दान है वो दान ही आपके लिए बहुत सारी परेशानियों को समाप्त करने वाला है। इसके अलावा आप निर्जला एकादशी के दिन भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी की विधि पूर्वक पूजा पाठ करते समय पूरे दिन व्रत रखने के समय ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करता रहना चाहिए। मान्यता है कि ऐसा करने से आपकी मनचाही इच्छा पूरी होती है। अपने पूरे दिन आप कुछ भी करते हुए, कोई भी काम करते हुए, चाहे घर का काम हो बाहर का काम करते हो, बस भगवान में अपना मन जो है, मन और तन भगवान को ही अर्पित कर देना चाहिए। उन्हीं में भजन कीर्तन जो भी है मन में जाप करते रहना चाहिए। ये बहुत बड़ी पूजा के समान होती है। तो उम्मीद है ये आपको जा, जानकारी पसंद आई होगी। बहुत सारे प्रश्नों के आपको उत्तर भी मिल गए होंगे। कोई और प्रश्न है तो कमेंट में ज़रूर पूछिएगा। मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम।